Question of the day, अंकों एक कामा दो कामा तीन कामा चार पाँच और छः से कितनी विषम संख्याएं बनाई जा सकती हैं? अंकों की पुनरावृत्ति नहीं करनी है। अब हमारे पास टोटल अंक हैं एक दो तीन चार पाँच छः, अर्थात कुल मिलाकर छः अंक हैं और हमें बनानी है विषम संख्याएं। अब विषम संख्याएं क्या होती हैं? जिनके अंत में विषम अंक आए, जैसे यहाँ एक, तीन और पाँच, कुल मिलाकर यहाँ तीन विषम अंक हैं। अब हम बनाएंगे विषम संख्याएं। सबसे पहले एक अंक की। अब एक अंक की विषम संख्याएं तो तीन ही होंगी, क्योंकि यहाँ तीन ही विषम अंक हैं। अब बनाएंगे हम दो अंक की विषम संख्याएं। अब दो अंक में क्या करेंगे, दो खाने बना लीजिए। अब इकाई वाले खाने पर एक, तीन और पाँच, केवल हम ये तीन ही संख्याएं रख सकते हैं, तो हमारे पास तीन ऑप्शन हो गए। अब यह दहाई वाले खाने पर हम छः में से कोई भी संख्या रख सकते हैं, क्योंकि हम एक संख्या पहले ही रख चुके हैं, अर्थात हमारे पास ऑप्शन बचे पाँच और कुल मिलाकर ऑप्शन हो गए पंद्रह, क्योंकि अंकों की पुनरावृत्ति नहीं करनी है। अब आते हैं इसी प्रकार तीन अंकों पर। यहाँ तीन खाने, इकाई वाले खाने पर हमारे पास हमेशा तीन ही ऑप्शन होंगे, एक, तीन और पाँच। अब इस वाले खाने पर हम पांच संख्याओं को भर सकते हैं, क्योंकि एक संख्या हम पहले ही भर चुके हैं। अब सबसे किनारे वाले पर हम केवल चार ऑप्शन मिलेंगे, क्योंकि हम दो अंक पहले ही भर चुके हैं। पाँच चक्कू बीस तिया साठ। अब आते हैं चार अंक पर, चार खाने। सबसे किनारे वाले खाने में हमेशा तीन ऑप्शन होंगे, उसके इधर वाले में पाँच, चूँकि हम एक संख्या भर चुके हैं, फिर बचेंगे चार ऑप्शन और फिर बचेंगे तीन ऑप्शन। हर बार एक ऑप्शन कम हो जाएगा, क्योंकि हमें अंकों की पुनरावृत्ति नहीं करनी है। चार पंचे बीस नामा एक सौ अस्सी। इसी प्रकार पाँच अंक, सबसे किनारे वाले में तीन ऑप्शन होंगे, फिर पाँच ऑप्शन, फिर चार और फिर तीन और फिर दो ऑप्शन होंगे। घटाते जाएंगे और यहाँ गुणा करेंगे तो तीन सौ साठ आएगा। अब छः अंक, यहाँ पर सीधा ही कर सकते हैं, तीन फिर पाँच फिर चार फिर तीन फिर दो और फिर एक, तो यहाँ पर भी तीन सौ साठ ही आएगा। अब हमें टोटल करना है, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ, एक सौ अस्सी, साठ, पंद्रह और तीन, अर्थात कुल मिलाकर नौ सौ अठहत्तर विषम संख्याएं हम बना सकते हैं।